next question question says let e g and n represent the magnitude of electromagnetic gravitational and nuclear forces between two electrons यहां notice करना protons नहीं है two electron है बहुत बास इस बात पर confused बहुत है आद कि इवन separation then हमें बताना है e g n में कौन सबसे बड़ा और कौन सबसे छोटा इसका जो अपना right answer होएगा तो अगर अपने electrons हैं इस अपना एक electron यह अपना दूसरा electron इनके बीच में जो सबसे ज्यादा strong force होएगा वो पहले आपको electromagnetic force होएगा अगर दोनों रेस्ट में तो उसका नीचा सिर्फ electrostatic रहेगा उसको हम लिखेंगे के q1 q2 divided by r square यह आपका स्लेवर्स का पार्ट नहीं है तो इसका जो राइट option होएगा वो होएगा एट विल भी ग्रेटर देन जी देट विल भी ग्रेटर देन एन अगर यही अगर सवाल होता कि यह दो एलेमेंट आपके electron ना होके proton होते हैं और वो nucleus के अंदर होते हैं तो आपका यह वाला force सबसे हरा strong होता लेकिन यहाँ पर क्योंकि दो electron की बाहत हो रही है electron कभी भी nucleus में या फिर एक फर्मी से कम के distance में नहीं होएंगे so option number D would be the right answer